Welcome dear students बेटा अभी अभी हमने आपका chapter saying without speaking reading complete किया ना। इसके क्वेश्चंस हम चैप्टर पढ़ते हुए डिस्कस कर चुके हैं बट एक बार मैं आपको समझा देती हूँ। जैसे इसका पहला क्वेश्चन है how did you like this game यानी डम शराज डम शराज गेम है, वो आपको कैसी लगी? तो आप लिखेंगे आई लाइक दिस गेम मुझे ये गेम बहुत पसंद है, ये मतलब अच्छी लगी तो इट इज़ इंटरेस्टिंग ये इंटरेस्टिंग है, ठीक है? अगर आप लिखना चाहते हैं समवट डिफ़िकल्ट मतलब इतना ठीक है सिंपल आप लिख देंगे कि लाइक दिस गेम मुझे ये गेम अच्छी लगी इट इज़ इंटरेस्टिंग ये इंटरेस्टिंग है, ठीक है? Next did you find it difficult to act without speaking क्या आपको मुश्किल लगता है कि मतलब बिना बोले आपको अपनी बात को कन्वे करना है एक्ट करना है, कुछ बोलना नहीं है और अपनी बात भी बतानी है आपको तो क्या ये मुश्किल है? Yes I found it difficult ये डिफ़िकल्ट है टू एक्ट विदाउट स्पीकिंग कि आपको एक्टिंग करनी है और बोलना भी नहीं है तो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट तो है क्योंकि कई बार समझ भी नहीं आता अदर्स को। Third one is have you ever seen anyone talking through actions कि आपने किसी को देखा है इस तरह से एक्शंस के थ्रू बात करते हुए? तो आप लिख सकते हैं yes I have seen mime artist and dumb people talking through actions ठीक है? इसके साथ साथ आप स्मॉल चिल्ड्रन भी लिख सकते हैं। लिखना चाहें कि I have seen mime artist dumb people and small children छोटे छोटे बच्चे भी इस तरह से कई बार बात करते हैं ना थ्रू एक्शंस तो टॉकिंग थ्रू एक्शन ठीक है? Next when do people need to talk like this people को इस तरह से बात करने की ज़रूरत कब पड़ती है कि उनको एक्शंस की ज़रूरत है? तो people who can not speak जो बोल ही नहीं सकते need to talk like this ये आप लिख सकते हैं कि डम पीपल सिंपल भी लिख सकते हैं आप कि क्योंकि डेफ का मतलब होता है बहरा और डम का मतलब होता है गूँगा तो जो बोल ही नहीं पाएगा उनको तो एक्शन करना पड़ेगा। तो अगर आपको ये मुश्किल लगता है तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि dumb people need to talk like this कि जो डम पीपल होती है, ठीक है D U M B dumb dumb people simple आपको याद करने एक word dumb dumb people need to talk like this dumb people को इस तरह से बात करने की ज़रूरत होती है, ठीक है। Fifth how do six to eight months children express themselves छः से आठ साल का बच्चा अपनी बात को कैसे कन्वे करेगा? अभी हमने डिस्कस किया दे एक्सप्रेस देमसेल्व्स वो अपने आप को एक्सप्रेस करेगा बाय फेस एक्सप्रेशंस अपने फेस एक्सप्रेशंस के थ्रू एंड हैंड जेस्टर्स मतलब फेस इस तरह से बनाएगा अजीब अजीब से और हाथों के इशारों से अपनी बात को वो क्योंकि बोल नहीं सकता तो या तो फेस एक्सप्रेशन देगा या हैंड जेस्टर करेगा, ठीक है? मतलब हाथों का इस्तेमाल करेगा। ये जैसे लुक एट दीज हमने यहाँ पे पिक्चर्स देखी थी यहाँ पर। जो ये पिक्चर्स किसकी क्या स्टोरी बनेगी तो इस तरह से देखो कि तो once upon a time on a huge tree there lived a squirrel मतलब इस तरह से एक बड़े से पेड़ के ऊपर बिग ट्री के ऊपर कौन रहती थी? स्क्विरल यानी गिलहरी रहती थी, ठीक है?
She used to dance all day long मतलब कि पूरा दिन वो डांस ही करती रहती थी या she like dance उसको डांस पसंद था, इस तरह से भी लिख सकते हैं। ये लाइन आप कोई कट करना चाहते हैं तो कट कर सकते हैं, ठीक है? <clears throat> ये लाइन आपको नहीं याद होती तो आप कट भी कर सकते हैं। One day she decided to cook something एक दिन वो डिसाइड करती है कि चलो कुछ पकाती हूँ। तो वो पका रही है यहाँ पर कुक कर रही है ना पिक्चर के थ्रू तो वो डिसाइड करती है कि चलो she decided to cook something कुछ कुक करती है तो वो किन को इन्वाइट करती है? She invited her friends वो अपने फ्रेंड्स को इन्वाइट करती है। लाइक किसको इन्वाइट किया उसने? क्रो को क्रो को, मैना को रैट्स को बीज को स्पेलिंग लर्न करनी है। She invited her friends like the crow C R W crow myna M I N A myna the rats चूहों को एंड द बीज दे रखे ना इसमें। रैट भी है क्रो भी है, मैना मैना भी है एंड बीज भी है, ठीक है? मधुमक्खियाँ तो इनको इन्वाइट करती है। फिर सब आते हैं। All her friends enjoy the party party को एंजॉय करती है। They said thanks to the squirrel और वो स्क्विरल को गिलहरी को क्या बोलते हैं? Thank you कि मज़ा आया हमें पार्टी में। एंजॉयड अ लोट ठीक है? All enjoyed a party a lot इस तरह से बस आपका मतलब कि पिक्चर के थ्रू करना है। <clears throat> जैसे अब ये क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं explain the game dumb charades पिछले जब आपकी वो वाली बुक थी उसमें मैंने आपको करवाया था कि डम शराड्स गेम क्या होती है। इन दिस गेम इस गेम में क्या होता है? One player explains the things एक प्लेयर है जो एक्ट करेगा, वो अपनी बात को एक्सप्लेन करता है, बताता है by sign language sign language का मतलब क्या हुआ? अपने हैंड जेस्टर के थ्रू और अपने फेस एक्सप्रेशन के थ्रू। जस्ट एक शब्द मैंने लिख दिया है साइन लैंग्वेज तो वो साइन लैंग्वेज के थ्रू अपनी बात को बताता है। And others have to tell others जो दूसरे बैठे हैं उनको बताना है what he wants to say वो क्या कहना चाहते हैं। जस्ट सिंपल ठीक है? एक क्वेश्चन ये भी हो सकता है name two Indian dances which use bhavas and mudras तो ऐसे कौन से इंडियन डांसेस होते हैं जिसमें भवस एंड मुद्रा यूज़ होंगे? कथकली एंड भरतनाट्यम, ठीक है? ये हमने पिछली जो बुक थी आपकी उसमें किया था और बाकी मैंने आपको कुछ वो भेजे होंगे डिफ़िकल्ट वर्ड्स ईजी थे वो तो सैड सैड का मतलब होता है उदास एंग्री है ना? एंग्री का मतलब होता है गुस्सा और हैप्पी हैप्पी का मतलब होता है खुश, ठीक है? तो इस तरह से वो भी वो भी इजी है। चलो वो भी मैं आपको एक बार समझा देती हूँ, ठीक है? तो इस तरह से आपने क्वेश्चन आंसर भी इजी है, करने हैं, ठीक है? बहुत ईजी है, कुछ मुश्किल नहीं है इसमें, ठीक है? Thank you.